स्री लंका दोरे से पहले रिसब पंत ने कर दिया बहुत बड़ा खेला अटक गई दिल्ली वालों की सांसे जिसका डर था वही हुआ आखरी दम तक लड़ते रहे सौरब गांगुली आखों में आशू लेकर रिसब पंत ने छोड़ा दिल्ली का सांथ परदे के पीछे से धोनी ने रची थी बहुत बड़ी साजिस बिसिसियाई भी हो गई धोनी के मास्टर माइंड की दिवानी आईपील दोजार पचीस में इस टीम से खेलेंगे रिसब पंत इस बार आठ साल का सूखा होगा खत्म क्या किंग कोहली भी छोड़ेंगे आरसीबी का सांथ रातो रात हो गया उलट फेर अनहोनी को भी होनी कर देने वाले महंदर सीध होनी को आखिरकार मास्टर माइंड होनी क्यों कहा जाता है आज की इस वीडियो को देखने के बाद आप लोगों को अच्छे से पता चल जाएगा स्रिलंका दोरे से पहले रिसब पंथ ने एक ऐसा बहुत बड़ा खेला कर दिया है जिस खेले की वज़ा से पूरी दिल्ली वालों की सांसे अटक गई है जो रिसब पंथ अकेले दम पर दिल्ली की टीम को कई सारे आईपियल के मैचे जिता चुके हैं जो रिसब पंथ पिछले आठ सालों से आईपियल में देलाई केप्टल्स के टीम का हिस्सा थे आज वही रिसब पंथ ने दिल्ली वालों के साथ बिस्वास घात करने का काम किया इस विश्वास घात के पीछे मास्टर मायंड धोनी ने परदे के पीछे से बहुत बड़ी साजी सरची थी डिलाई क्रेप्टल्स के डारेक्टर आफ ट्रिकेट सवरोग गांगुली ने अपनी पूरी ताकत लगा दी थी कि रिसवपंद को दिल्ली का साथ ना छोड़ने दिया जाए क्योंकि सवरव गांगूली नहीं चाहते थे कि रिसबपन दिल्ली का साथ छोड़के किसी और IPL की फ्रिंचाजी का हिस्सा बने मगर master mind धोनी के सामने सवरव गांगूली की एक भी नहीं चलती है और रिसपंद ने दिल्ली का साथ छोड़के चन्नाई की तरफ से IPL खिलने का फैसला कर दिया है रिपोर्ट्स की माने तो दोस्तों IPL 2025 में रिसपंद चन्नाई सूपर किंस की तरफ से खिलते हुए नजर आएंगे लेकिन अभी तक यह नई कंफर्म हो पोया ही कि क्या IPL 2025 में CSK की तरफ से रिसपंद रितुराज गायकवार के ही कपतानी में खिलते हुए नजर आएंगे या फिर CSK की फ्रेंचाइजी रिसपंद को ही CSK का कपतान बनाएगी 26 साल के रिसपंद ने 2016 में दिल्ली कैपिल्स के लिए खेलते हुए IPL में डेब्यू किया था जब से अब तक वह दिल्ली का ही हिस्सा है पंद ने 2016 से लेकर 2024 के दवरान IPL में कुल 111 मुकाबले खेले हैं जिसमें उन्होंने 148 की सांदार स्ट्राइग रेट से बल्ले बाजी करते हुए 324 रन ठोके हैं रिसपंद के बल्ले से इस दवरान IPL में एक सतक तो वहीं पर 18 अर्ध सतक देखने को मिले हैं बता दे कि रिसपंद को कपतानी का भी अच्छा खासा अनुभा हो है उन्होंने दिल्ली करिप्टल्स को साल 2021 में अपनी कफ्तानी में प्लेयाप तक भी पहुचाया था मेडिया रिपोर्ट्स की माने तो रिसपंद का दिल्ली करिप्टल्स का सांथ छोड़ने का में कारण यह भी है कि रिसबपंद पिछले आर सालों से दिल्ली की टेम का हिस्सा है मगर रिसबपंद आज तक एक भी IPL की ट्रॉफी नहीं जीत पाएं हो सकता है कि रिसबपंद CSK का दामन थामते हैं रिसबपंद के हाथ में भी कोई IPL की ट्रॉफी आ जाएगी आने वाले समय वैसे दोस्तों आप सभी लोगों को क्या लगता है क्या रिसबपंद ने या फैसला लेकर सही किया है या फिर गलत किया है